बड़े दिनों के बाद आई हो आप लोग ना दीदी। अलका दीदी तो कभी कभी आ भी जाती हैं, बड़ी दीदी आप तो कभी भी नहीं आती हैं, इतनी दूर रहने लगी हैं, बताइए कि कभी कभी मिलना होता है। कभी कभी मुझे बचपन की याद आ जाती है ना, तो मैं आप लोगों को बहुत याद करती हूँ, क्या करूँ?
क्या करूँ दखना, कभी कभी आना होता है, इतनी सारी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं लाइफ में, बच्चों की पढ़ाई, उनकी जॉब, इतनी सारी सिचुएशन में फंस जाती हूँ कि बता नहीं सकती हूँ। मैं भी बहुत याद करती हूँ गाँव को कि चली जाऊँ चली जाऊँ। हमेशा मतलब ये होता है कि गर्मी आएगी तो मैं गाँव जाऊँगी, तो शायद ललका भी आएगी तो मिलेगी, दखना भी मिलेगी। रियली बता रही हूँ, सच में इतना इतना मिस करती हूँ गाँव को, इतना मिस करती हूँ, पूछो मत यार।
ये बात तो सही कह रही हैं दीदी दखना। हमारी दीदी की बात होती रहती है कॉल पे, तो दीदी बताती हैं क्यों ललका और गांव बहुत याद आता है। मैंने कहा हाँ, वो दिन याद आते हैं जब क्यों, जब अपन लोग कहता है था तोड़ने जाते थे, याद है? पूरी पूरी दोपहर गोल रहती थी कैथों के नीचे, पेड़ों के नीचे, तुम पेड़ में चढ़ जाती थी ना, और मैं कैथे नीचे से बीनती थी, तुम मेरे सर पे मारती थी खटाक, मैं बोलती दखना बस करो बस करो, चोट लग गई मुझे।
<laughs> लो लो शुरू हो गई बचपन की यादें ताज़ा होने लगी भाई इनकी, शुरू हो गई। इमली भी तोड़ा करते थे, कैथे भी तोड़ा करते थे, और गर्मियों में नदी नहाने जब जाते थे, नदी उस पार बाली लगती थी, वहाँ पे ककड़ी, तरबूज, क्या क्या लगता था, और तोड़ तोड़ के लाते थे, पूरी पूरी दोपहर नदी में नहाते थे। क्या दिन थे वो, मैं तो कहती हूँ भगवान जी वो दिन मेरे फिर से वापस आ जाएं।
दीदी तो बहुत मस्ती करती थी, मुझे पता है। सुबह उठती थी, सारी चीजें मुझे पता है, सुबह उठती थी, नहाना धोना तो कभी नहीं होता था सर्दियों में, और कपड़े भी नहीं पहनती थी, एक फ्रॉक पहन लेती थी, क्यों दीदी? और बस भाग जाती थी, मम्मी चिल्लाती रहती थी, ए बिटिया ए बिटिया सुन ले सुन ले, नहीं दीदी को सुनना है। बस गई धूप में बैठी थोड़ी देर दीदी, बस खेलना चालू, पूरे दिन खेले, और खेलते खेलते कहाँ जाती थी, इमली तरे, वहां से इमली बीन के लाए, फिर आग में भूंजे, क्यों दीदी सच बताना, यही करती थी ना, आग में भूंजे, धूप में बैठ के दीदी इतनी इमली खाती थी। अपना तो बस इमली क्या था इमली क्या था, मेरा तो मुंह में पानी आ रहा है सच में सोच सोच के, अब तो मिलती भी नहीं है।
<laughs> अरे दखना वो बातें मत याद दिलाओ। मैं पता है मार भी खाती थी, मम्मी मुझे उंगलियों उंगलियों मारती थी, मेरी उंगलियां सूज जाती थी, रो रो के स्कूल चली जाती थी, इतना मारती थी काम के पीछे कि काम नहीं करती काम नहीं करती, मैं कुछ भी काम नहीं करती थी, बस बाहर को भागती थी बाहर को भागती थी। अब क्या हो गया, बचपना अजीब होता है लेकिन कितना प्यारा था। अब तो कुछ नहीं, देखो छोटे थे जब धूप में बैठ जाएं बस एक कपड़ा पहने कोई मतलब नहीं है। अब तो मैं चार चार स्वेटर पहनती हूँ तब भी ठंडी नहीं जाती है। अब उम्र भी हो गई ना, एक से दिन थोड़ी ना बने रहेंगे।
<laughs> मुझे सबकी बातें याद रहती हैं, है ना? देखो, दीदी ने इतनी मार खाई, इतनी मार खाई दीदी ने, लेकिन दीदी मजा नहीं हिल जाए, एक काम नहीं, मम्मी की बात ना सुने, फिर मम्मी उठाए डंडी, गेट बंद करके दी धनाधन दीदी को, दी धनाधन, अरे दे, अरे मम्मी, अरे दे, अरे मम्मी, अरे दे, अरे पिताजी, अरे क्यों दीदी, है? और देखना तुमने भी कम मार नहीं खाई है, क्यों? अरे मत पूछो, पब्लिक में तो मत खोलो कि मैंने इतनी मार खाई है। मैं तो दिन में तीन तीन चार चार बार मार खा जाती थी, क्या बताऊं। सोचती रहती थी कि गलती नहीं करूंगी, गलती नहीं करूंगी, लेकिन पता नहीं वो हो कहाँ से जाती थी। दीदी ने पता है सबसे ज्यादा मार क्यों खाई है? क्योंकि पढ़ती नहीं थी ना। मम्मी ने एक बार दीदी को जीने से धक्का दे दिया था, दीदी धड़धड़ा के नीचे गिरी। जैसे दीदी नीचे गिरी फिर उठी फिर भागी ऊपर को, लेकिन दीदी ने पढ़ाई नहीं की तो नहीं की। दीदी भी हट करके बैठ गई थी कि मैं पढ़ूंगी नहीं। और पता है जब दीदी स्कूल जाती थी ना, तो मुझे पता है दीदी की फ्रेंड थी, वहां पे अठारह में बहू बन बन खेलती थी क्या दीदी? हाँ हाँ मुझे भी पता है, मुझे भी पता है। दीदी की फ्रेंडें थी दो तीन चार, चार फ्रेंड है ना दीदी। और दीदी वहाँ पे जाती थी, उनकी तीन खंड की बिल्डिंग बनी थी, पुराने जमाने की थी, तो उसको अटारी बोलते हैं। एक लंबी सी अटारी थी। दीदी और दीदी की फ्रेंड है उसी में घुस जाती थी, अपनी मम्मी की साड़ी <laughs> उठा ले जाती थी और बहू बन बन के खेलती थी। और जब स्कूल का टाइम हो जाए, चार बज जाए, तो दीदी उन्हीं के घर से वापस आ जाए, तो मम्मी सोचती थी आ गई स्कूल से।
हाँ मेरी चार फ्रेंड नहीं थी, मेरी बहुत सारी फ्रेंडें थी, लेकिन मैं मुझे ना बहू बन के खेलना बहुत अच्छा लगता था। मेरा पढ़ाई में मन नहीं लगता था और वही आज मुझे ना इतना परेशान कर रहा है। सोचती हूँ काश पढ़ाई कर लेती ना तो कितना अच्छा रहता। आज बच्चे हैं, भैया कहता है माँ आप ही मेरा होमवर्क कराओ, आप ही मेरा होमवर्क कराओ। सच में ललका दखना अब तो मुझे शर्म आती है। मैं सोचती हूँ कि क्या करूँ, कैसे कराऊँ होमवर्क, जितना आता है उतना बता देती हूँ। और बे, बेटियाँ हैं मेरी, बेटियाँ कहती हैं अरे भैया सुनो तो, मम्मा को कुछ नहीं आता, मम्मा एट्थ क्लास तक पढ़ी है। इतना शर्म लगता है मुझे, पूछो मत कि लगता है कि काश मैंने पढ़ाई की होती तो बच्चे मेरा मजाक नहीं उड़ाते।
<laughs> कुछ भी हो दीदी, लेकिन दिन बहुत अच्छे थे। खेत जाया करते थे, चना का साग भी लाया करते थे, कितना मजा आता था। डेली खेत जाने को मिलता था। दादी को सिखा लेते, दादी चलो, दादी अपनी बटाईदार को बुला खेत ले जाती थी। याद है दीदी? ललका तुमको भी याद है कि तुम भूल गई? तुम तो भाई जॉब वॉब करने लगी हो, भूल गई हो, बताओ। हम तो नहीं भूले हैं, दीदी भी नहीं भूली होंगी। ललका तो भाई एडवांस है, उनकी बात ही अलग है। बचपन की यादें हमेशा रखनी चाहिए साथ में, और कभी-कभी याद भी करना चाहिए उनको।
ये बात तो ललका सही कह रही है।
अरे मुझसे कह रही हो, दीदी से पूछो मेरे बारे में।
दखना थोड़ा दूर हो गई इसलिए प्रॉब्लम होती है, वरना पास में होती तो हमारी दुनिया तो हमेशा से बचपन जैसी ही रहती।
दीदी को जब मैं फ़ोन लगाती हूँ ना तो बचपन से लेके और अब तक की बातें करते हैं। स्कूल, कॉलेज, शैतानी, मार धाड़, जब स्कूल में पढ़ते थे कितना लड़ते थे, दूसरों को मारते थे। ओ मैं क्या बताऊँ, बात उसकी नहीं है कि नौकरी लग गई मेरी, मैं बाहर रहती हूँ, ये वो, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन गांव गांव होता है, मुझे गांव से बहुत प्यार है, इसलिए मैं दीदी हमेशा सोचते रहते हैं, सोचते हैं दखना तुम दूर हो गई, हम दीदी पास में हो गए, काश तुम भी हमारे पास होती ना तो बचपन हमेशा ताज़ा ही रहता, कभी बासा होने ही नहीं देते। आज का वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। अगर हमारी स्टोरी अच्छी लगी, ये हमारी रियल स्टोरी है, hindi cartoon चैनल है, अगर आपको अच्छा लगे तो कमेंट करिए, लाइक करिए, subscribe करिए, कमेंट करके बताइए। हम अपनी बचपन से लेके बुढ़ापे तक की स्टोरी आपको पूरी रियल स्टोरी देंगे, बट प्लीज़ सपोर्ट मी। बहुत मेहनत कर रहे हैं, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं, प्लीज़ हेल्प मी।
सही बात कह रही है ललका, हम लोग ना बहुत मेहनत कर रहे हैं, बस मेहनत का फल नहीं मिल रहा हमको। हमारे चैनल का नाम है innocent Gudiya Hindi cartoon channel, इसको ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, अगर ना अच्छा लगा हो तब भी कमेंट करके बताइएगा, हम और अच्छा बनाने की कोशिश करेंगे। बट हेल्प ज़रूर करिएगा, subscribe करना तो भूलिएगा भी मत। राधे राधे।
हमारी तरफ से भी सबको राधे राधे।
हमारी तरफ से भी सबको राधे राधे।